अंदास दे के गुर्णाम सिंग चडूनी वालों जो बयान देता गया है चोंड लड़न दा उसनु लएके हर्याना दे मुखमंत्री मनोरलाल ने तंच कस यह गुर्णाम सिंह चडूनी दे बयान ते मुखमंत्री मनोला घटर ने तंच कस देया इसनू राधनीती तो फ्रेरित किसान अंदोलनू दस्याई इकवा फिर तो भर्याना दे मुखमंत्री वालों हुन बयान देता गया है अंदोलन विच किसाना दी समस्यानू लेके कोई मंग ना चुके जानता पेयान मनोललल लो दिता गया हुना साफ तो दो तेस आंदोलनू राधनीती तो फ्रेरित किरार देता हैुना क्या कि असल किसान इना कानुना नू सही कह रहा है हुना चाहिए जैता तो बहुत देनि गुरनाम सिंक दी ने पजजाब lifalo ऑन दे मुखम फिर इस बयान नो चडूनी ते बयान नो लेकि उनने तंच कस्तिया इस किसान आंदोलन नो रादनी ती तो प्रेरित आंदोलन करार देता है। उन्हें क्या कि आंदोलन देविच किसाना दी समस्या नो लेकि कोई मांग नहीं रखी जारी। बलकि ऐस सियास्त तो प्रेरे तांदो लगे उना क्या कि ऐसे चौन ने आ कि वद्या तरीके नाल किसान कानूना नू स्टाडी करन क्योंकि जो असल किसान ने ओएस दी हमायत करने बीते दिनी गुर्णाम सिंग चौनूनी ने पंजाब दे किसान नू चौना लड़न नू लेके एक बयान देता सी और उस तो बाद हुन एक वार फेर तो एजड़ी सियासत गर्मांदी होई नजर आ रही है ते हरना दे मुक मंत्री मनोल वाल वालों एविवादत बयान देता गया जो बात हम कहते हैं वह उन्होंने कही है उसमें कौन सी दो बड़ी बात है आखर वो ये कह रहे हैं कि पंजाब के लोगों को चुनाव लड़ना चाहिए हम भी कह रहे हैं कि राजनिती है इसके पीछे तो राजनिती से प्रेरित हो के और वो इस अभ्यान को चलाया हुए इस अंदोलन में किसानों के समस्याओं को लेकर किसी प्रकार भी उनका सरुकार नहीं है और किसान तो आज भी इस नए कानून को अच्छा मानता है